नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comics life में। शुरू करते हैं rajcomics की एक और मज़ेदार comics, VINASHKARI TALWAR
PART 2।
महल के दरबार में यह समाचार सुनते ही राजा नागराजन के पांव के नीचे से मानो जमीन ही निकल गई। ये यह आप क्या कह रहे हैं राजपुरोहित जी? न, नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। इस दिव्य तलवार को तो कोई उठा भी नहीं सकता। फिर फिर वह गायब कैसे हो गई? उफ, यही तो मेरी भी समझ में नहीं आ रहा महाराज। और एकाएक ही राजा नागराजन निढाल से सिंहासन पर लुढ़क गए। ओह ओह, इसका मतलब हुआ कि अब देवी माँ की भविष्यवाणी सत्य होगी। ये यह राज्य सर्वनाश के कगार पर आ पहुंचा है। उफ, नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। फिर एकाएक ही महाराज चीख पड़े, सेनापति, सेनापति। ज, जी महाराज। नगर का चप्पा चप्पा छान मारो, उस दिव्य तलवार की खोज करो, जाओ, और जब तक तलवार मिल न जाए मुझे अपनी सूरत मत दिखाना। ज, जो आज्ञा महाराज। सेनापति वहां से चला गया। सेनापति के बाहर निकलते ही महामंत्री कह उठे, महाराज, यह कार्य अवश्य ही किसी बहुत बड़े जादूगर का है, अन्यथा। कुछ मत बोलो महामंत्री, केवल उस तलवार की खोज करो, अन्यथा राज्य की तबाही निश्चित है। तभी एक द्वारपाल घबराया हुआ वहां आ पहुंचा और अपनी सांसें नियंत्रित करता हुआ बोला, महाराज, गजब हो गया महाराज, राजा शूलबाहु ने पुनः आक्रमण कर दिया है और इस बार उनकी मदद पड़ोसी देश के राजा वीरपाल सिंह भी कर रहे हैं। क्या? ओह नहीं, उफ, संकट शुरू हो गया। महाराज, दुश्मन सेना मारकाट मचाती हुई महल की ओर बढ़ी चली आ रही है। हे भगवान, अब क्या होगा? अब तो एक ही उपाय है महाराज, और वह यह कि आप तुरंत गुप्त द्वार द्वारा महल से निकल जाइए। नहीं, यह नहीं हो सकता। हम कायरों के समान मुंह छिपाकर नहीं भागेंगे महामंत्री, हम युद्ध करेंगे। युद्ध नीति यही कहती है महाराज कि इस समय आपके चले जाने में ही राज्य की भलाई है। दुश्मन आपको देखते ही भगवान न करे, लेकिन आप जीवित रहेंगे तो खोया हुआ राज्य पाने के लिए फिर से प्रयत्न किया जा सकता है। तभी महाराज, महाराज, दुश्मन सेना महल में आ पहुंची है। अब और देर उचित नहीं, जल्दी कीजिए महाराज। महामंत्री ने तुरंत एक कल दबाकर गुप्त द्वार खोल दिया। इस रास्ते से निकल जाइए महाराज, अगर मैं जीवित रहा तो शीघ्र ही मैं आपसे महर्षि अग्निदेव की कुटिया में भेंट करूंगा। और विवश राजा नागराजन उस गुप्त द्वार में प्रवेश कर गए। ईश्वर आपकी रक्षा करे महाराज। उनके भीतर जाते ही महामंत्री ने अभी वह गुप्त द्वार बंद किया ही था कि दुश्मन सेना के कई सैनिकों ने उन्हें चारों ओर से घेर लिया। खबरदार, हाथ ऊपर उठा लो। बापू! महल व सिंहासन पर राजा शूलबाहु का अधिकार हो गया। हा हा हा, आज से हम इस सिंहासन के मालिक हैं। महाराज शूलबाहु की जय। तभी एक सैनिक ने आकर सूचना दी, महाराज, राजा नागराजन का कहीं कुछ पता नहीं चला।
ओह, शायद हमसे भयभीत होकर भाग निकला है, लेकिन कब तक बचता फिरेगा? हम उसे एक दिन ढूंढकर मौत के हवाले करके रहेंगे। दूसरे ही पल उसने आदेश दिया, सेनापति वीरभद्र, चारों दिशाओं में अपने सैनिक दौड़ा दो। राजा नागराजन को जीवित अथवा मृत हमारे सम्मुख पेश करो। जो आज्ञा महाराज। उसके बाद पूरे नगर में यह ढिंडोरा पिटवा दिया गया। सुनो सुनो, राजा का ऐलान सुनो। आज से आम्र पुष्प पर राजा शूल बाहु का अधिकार है, अतः वे ही हमारे नए राजा हैं। उन्हें राजा न मानने वाले को मृत्यु दंड दिया जाएगा। उफ, न जाने हमारे महाराज इस समय कहाँ पर और किस हाल में होंगे। ईश्वर उनकी रक्षा करे। उधर गुप्त द्वार से निकलने के पश्चात राजा नागराजन शीघ्रता के साथ वन में आगे बढ़े चले जा रहे थे। ओह, न जाने वह दुष्ट मेरी प्रजा पर क्या क्या जुल्म ढा रहा होगा। प्रजा को उसके जुल्मों से बचाने के लिए मुझे वह तलवार फिर से प्राप्त करनी होगी। इस कार्य में केवल महर्षि अग्निदेव ही मेरी मदद कर सकते हैं। काफी समय तक चलते रहने के कारण प्यास से एकाएक ही उनका कंठ सूखने लगा। आह, प, पानी! लेकिन उस समय आसपास उन्हें कहीं जल दिखाई नहीं पड़ा और एकाएक उनकी बुझती आंखों में जीवन की नई रोशनी कौंध गई। ओह, महर्षि अग्निदेव की वाटिका, वहीं तो पहुंचना है मुझे। आह, प, पानी! ऋषि कन्या उस आहत स्वर को सुनकर चौंक पड़ी। अवश्य कोई मुसीबत में फंसा पुरुष है, मुझे तुरंत चलकर देखना चाहिए। ओह, वेशभूषा से तो यह किसी देश का राजा लगता है, शायद प्यास के कारण इसकी यह हालत हुई है। ऋषि कन्या ने डलिया में से कुछ सुगंधित फूल निकालकर उनका रस राजा नागराजन के चेहरे पर डाला। इन पुष्पों के रस की तीव्र सुगंध से अभी इनकी भूख, प्यास व बेहोशी जाती रहेगी। शीघ्र ही। आह! राजा ने कराहकर अपनी आंखें खोली और अपने सामने उस बेहद सुंदर ऋषि कन्या को देखकर राजा नागराजन चौंक कर उठ बैठे और यकायक ही उनके मुंह से निकला, हे देवी, तुम कौन हो? महर्षि अग्निदेव की पुत्री देविका। अब आप अपना परिचय दे राजन। मेरा नाम नागराजन है देविका, किंतु अब मैं राजन नहीं रहा, मेरा सिंहासन छिन चुका है। मैं यहाँ महर्षि अग्निदेव के दर्शन करने और उनकी मदद प्राप्त करने आया हूँ। हे कन्या, कृपया करके मुझे उनके पास ले चलो। अब तो महर्षि के आशीर्वाद से ही मैं अपना खोया हुआ राज्य व सम्मान वापस पा सकूंगा। देविका को चुप देखकर राजा नागराजन व्यग्रता के साथ बोले, क्या बात है देविका, तुम एकाएक खामोश क्यों हो गई? मुझे महर्षि के पास ले चलो देविका। यह अभी संभव नहीं राजन। क्यों क्यों संभव नहीं है? इसलिए क्योंकि पिताश्री इस समय अग्निपुत्र की कामना के लिए घोर यज्ञ कर रहे हैं। अगर आपको उनसे भेंट की तमन्ना है तो फिर आपको दो वर्ष उनकी तपस्या टूटने तक इंतजार करना होगा। दो वर्ष?
हाँ राजन, और अगर दो वर्ष पूर्व उनकी तपस्या में विघ्न उत्पन्न हुआ तो प्रलय आ जाएगी। ओह, आइए मैं आपको सब बातें विस्तार पूर्वक बताती हूँ। देविका राजा नागराजन को लेकर कुटिया के निकट पहुंची और वह देखिए, वे रहे पिताश्री। ओह, प्रणाम मुनिवर। आज से एक सप्ताह पूर्व की बात है, मैं प्राणदायक जड़ी बूटियों की खोज में वन में घूम रही थी कि तभी राजा शूलबाहु अपनी सेना के साथ उधर से गुजरे। महाराज, इस प्रकार यूं कायरों के समान रणभूमि से भाग आना वीरों की निशानी नहीं है। राजा नागराजन क्या सोचेंगे? प्रजा हमारी हंसी उड़ाएगी। सेनापति वीरभद्र, हमने जो कुछ किया बहुत अच्छी तरह से सोच समझकर ही किया है। हमें अपने किए पर कोई पछतावा नहीं है, क्योंकि अब हम छल नीति से कार्य लेकर पुनः राजा नागराजन पर आक्रमण करेंगे। और अरे क्या हुआ महाराज, आपके चौंकने का कारण? रथ रोको सारथी, रथ रोको। राजा की आज्ञा पाकर सारथी ने तुरंत रथ रोक दिया। तब तक सेनापति वीरभद्र भी मुझको देखकर राजा शूलबाहु के साथ साथ रथ से नीचे उतर आया था। ओह, तो महाराज इस ऋषि कन्या को देखकर चौंके थे। आहा, कितनी सुंदर कन्या है, इसे तो हमारे महल में हमारी रानी बनकर रहना चाहिए। मेरे निकट पहुंचते ही राजा शूलबाहु स्वर को थोड़ा कठोर बनाते हुए बोले, ए लड़की, कौन हो तुम और इस बियाबान में क्या कर रही हो? मेरा नाम देविका है, जड़ी बूटियां एकत्र कर रही हूँ, किंतु आप मुझसे यह पूछने वाले कौन होते हैं श्रीमान? हम राजा शूलबाहु हैं लड़की, हमारा नाम सुनकर। बस बस, रहने दे महाराज, मैं जानती हूँ कि आप राजा नागराजन के भय से कायरों के समान रणभूमि छोड़कर आ रहे हैं, इसलिए आपका नाम चाहे कुछ हो, मैं आपको रणभूमि छोड़ ही कहूंगी। इसी के साथ मैं खिलखिलाकर हंस पड़ी। यह सुनते ही गुस्से से भरा सेनापति वीरभद्र मयान में से तलवार खींचकर गरजा, गुस्ताख लड़की, होश में रहकर बात कर, ये हमारे महाराज हैं। ओह, क्षमा करना सेनापति जी, मैं तो भूल ही गई थी। राजा शूलबाहु अपमान से भरा गरज उठा, गुस्ताख लड़की, तूने राजा शूलबाहु का अपमान किया है, हम तेरे रूप का अभिमान अवश्य तोड़ेंगे। सेनापति, इसे पकड़कर अपने साथ महल में ले चलो, वहां हम इसे अपनी दासी बनाकर रखेंगे। नहीं! सेनापति ने मेरी कलाई अपने मजबूत शिकंजे में कस ली और मुझे रथ की ओर घसीटता हुआ ले जाने लगा। हा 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 हा, नहीं, छोड़ दे मुझे, बचाओ। किंतु अभी वे कुछ कदम ही आगे बढ़े होंगे कि एकाएक तेज आंधी चलने लगी।
उफ, यह अचानक आंधी कहाँ से आ गई? ओह, यह आंधी! सेनापति, हमारा रथ आगे लाओ। कहाँ हो तुम? उफ, इस आंधी में कुछ दिखाई नहीं दे रहा। अचानक सबको ऐसा लगा मानो वे हवा में उड़ रहे हों। उफ, यह क्या? ओह! गोल गोल घूमती आंधी में फंसे उड़ते हुए वे सभी अपनी सुध बुध खो बैठे। आंधी राजा शूल बाहु सहित उसकी पूरी सेना को उड़ाकर ले गई। ठीक इसी पल मेरी नजरें महर्षि अग्निदेव पर पड़ी और मैं चीखती हुई जाकर उनके कंधों से लगकर बिलख पड़ी। पिताश्री, वह दुष्ट राजा शूल बाहु मुझे जबरन उठा ले जाना चाहता था। उसने मेरा अपमान किया है पिताश्री। महर्षि की आंखें भर आई। मत रो मेरी बच्ची, मत रो, हमें सब पता है। हम तेरे इस अपमान का बदला लेंगे बेटी। राजा शूल बाहु को निस्ता नाबूद कर देंगे हम, और उसके लिए हमें एक अग्निपुत्र पैदा करना होगा, एक यज्ञ करना होगा। उसी शाम, बेटी, हम एक महायज्ञ करने जा रहे हैं। यह यज्ञ पूरे दो बरस तक चलेगा और तुम्हें इस बात का ध्यान रखना है कि उससे पूर्व हमारी तपस्या भंग न होने पाए। दो बरस पश्चात जब हम अपने नेत्र खोलेंगे तो उनसे निकले तेज के कारण ही हमें अग्निपुत्र की प्राप्ति होगी, और अगर ये नेत्र कहीं दो बरस पूर्व ही खुल गए तो भयंकर तबाही होगी। मैं समझ गई पिताश्री। इतना कहने के पश्चात महर्षि कुटिया के भीतर चले गए। अग्निपुत्र की प्राप्ति के लिए अगर यहाँ मुझे बड़े से बड़े खतरे से भी जूझना पड़ा तो मैं पीछे नहीं हटूंगी। इस प्रकार पिताश्री अग्निपुत्र की प्राप्ति के लिए कठोर यज्ञ में जुट गए। आप किसी भी सूरत में दो बरस से पूर्व उनसे भेंट नहीं कर सकते। ओह, तो यह बात है। तब तो मैं अवश्य ही दो बरस तक इंतजार करूंगा, क्योंकि मेरा दुश्मन भी वही दुष्ट राजा शूलबाहु ही है जिसने छल से मेरी दिव्य तलवार चुरा ली और यह दिन देखना पड़ा। लेकिन सोचता हूँ कि दो साल तक यहाँ रहकर मैं करूँगा क्या। इन दो बरसों में आप बहुत कुछ कर सकते हैं महाराज। छद्म वेश धारण कर प्रजा में बगावत पैदा कर सकते हैं और फिर समय आने पर। तुम ठीक कहती हो देविका, मैं यही सब करूंगा। अब तो तुम्हारे अपमान का बदला भी मुझे लेना है। यह सोचते सोचते राजा नागराजन का चेहरा कठोर होता चला गया। उधर राजा शूलबाहु आम्र पुष्प में महल के एक शानदार कक्ष में जादूगर चामुंडा का स्वागत कर रहा था। आओ आओ जादूगर चामुंडा, हम तुमसे बेहद प्रसन्न हैं। मांगो, क्या मांगते हो? हम तुम्हारी कोई भी इच्छा आज पूरी करेंगे। इसलिए तो मैं यहाँ आया हूँ महाराज। तो फिर निर्भीक होकर कहो जादूगर चामुंडा।
महाराज, मैं एक महायज्ञ करना चाहता हूँ जिसके फलस्वरूप मुझे कोई नहीं मार सकेगा। यही नहीं, अगर मेरे जिस्म से लहू की एक भी बूंद जमीन पर गिरी तो उसके स्थान पर एक और जादूगर चामुंडा पैदा हो उठेगा। लेकिन लेकिन क्या? उसके लिए मुझे निरंतर दो बरस तक अजन्मे बच्चे का रक्त चाहिए। सुनते ही राजा शूलबाहु उछल पड़ा। अजन्मे बच्चों का रक्त, यानी गर्भवती स्त्रियों के पेट में पल रहे मासूम बच्चों का रक्त? जी हाँ महाराज। उफ, तुमने तो हमें दुविधा में डाल दिया है जादूगर चामुंडा। यह कैसे मुमकिन है? अगर हमने ऐसा किया तो किसी भी देश की प्रजा हमें नहीं बख्शेगी। वह तो तब ना महाराज, जब किसी को पता चले। अगर किसी को पता ही ना चले तो? ओह, यह तो हमने सोचा ही नहीं था। तभी एक दासी ने आकर सूचना दी, महाराज की जय हो, महारानी जी ने आपको याद किया है। ओह ठीक है, तुम जाओ, हम अभी आते हैं। क्या राजा शूलबाहु ने जादूगर चामुंडा का अमानवीय प्रस्ताव मान लिया? क्या राजा नागराजन अपने उद्देश्य में सफल हो पाए? क्या अग्निपुत्र का जन्म हो सका? क्या महर्षि अग्निदेव अपनी पुत्री देविका के अपमान का बदला ले सके? क्या वह दिव्य तलवार वापस राज मंदिर में पहुंच सकी? यह सब हम जानेंगे अपने अगले वीडियो अग्निपुत्र में। तब तक के लिए बने रहें मेरे साथ और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।
और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि यह वीडियो आपको कैसा लगा। धन्यवाद।